हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, welcome to our channel. Friends, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं JEE Mains एग्ज़ाम डेट के बारे में और क्या आपका JEE Mains 2021 का एग्ज़ाम 2 मार्च को होने वाला है, सिलेबस कितना रिड्यूस होने वाला है फ्रेंड्स JEE Mains और NEET 2021 के लिए, और क्या NEET 2021 exam date extend हो सकती है, पोस्टपोन हो सकती है। इस वीडियो में फ्रेंड्स बात करेंगे, एक नोटिस हमारे सामने आया है उसके बारे में बात करेंगे। तो फ्रेंड्स उससे पहले आप सभी के साथ मैं एक इन्फॉर्मेशन शेयर करना चाहूँगा।
फ्रेंड्स, अगर आप कर रहे हैं M H T C E T twenty twenty one exam की तैयारी तो आप सभी के लिए हिंदी बैच स्टार्ट हो रहा है सात दिसंबर से। जी हाँ दोस्तों, सात दिसंबर से आपका हिंदी बैच स्टार्ट हो रहा है M H T C E T के लिए। आप चाहें तो PCB ज्वाइन कर सकते हैं या PCM physics chemistry और मैथ, और या फिर PCMB जिसके अंदर आपके सभी के सभी सब्जेक्ट आ जाएंगे, वो भी ज्वाइन कर सकते हैं। सात दिसंबर से शुरू हो रहा है। टॉपिक कवर आप यहाँ पर देख सकते हैं, chemistry, biology, physics, basic concept, mechanics and eleven more. और अगर आप मैथ वाला ज्वाइन करते हैं तो बायोलॉजी की जगह आपका मैथ हो जाएगा। और आप यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों, कंप्लीट का कंप्लीट शेड्यूल यहाँ पर दे दिया गया है, किस तरह से आपकी क्लासेज होने वाली है, यहाँ पर पूरा शेड्यूल दे दिया गया है। अगर आप फ्रेंड्स इनका सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे दिया है, वहाँ पर जाकर आप ये पैक ले सकते हैं। और यहाँ से मैं आपको फ़ीस भी बता देता हूँ दोस्तों, आपको कितनी लगने वाली है। तो अगर आप वन मंथ का प्लान लेते हैं फ्रेंड्स तो तीन हज़ार रुपये हैं, तीन मंथ के लिए पचहत्तर सौ, छः मंथ के लिए तेरह हज़ार पाँच सौ, और अगर आप कंप्लीट ट्वेल्व मंथ का कोर्स लेते हैं तो सोलह हज़ार पाँच सौ रुपये में फिफ्टी फोर परसेंट ऑफ के साथ आपको ये मिल जाएगा। और फ्रेंड्स रेफरल कोड में आपको डालना है EXAMINFO, जिससे कि आपको टेन परसेंट का एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिल जाएगा। और फ्रेंड्स आप अनअकैडमी का प्लस सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको बहुत सारे फ़ायदे मिल जाएंगे, जिसके अंदर आपको स्ट्रक्चर लाइव कोर्सेज, क्विज़ होंगे रेगुलर, और batches for complete preparation, test series होंगी आपकी। और फ्रेंड्स इसके अंदर आपको बहुत से फ़ायदे मिलेंगे। और इसकी फ़ीस मैं बताता हूँ, अगर प्लस सब्सक्रिप्शन आप लेना चाहते हैं ट्वेल्व मंथ के लिए चौदह हज़ार आठ सौ पचास और छः मंथ के लिए बारह हज़ार एक सौ पचास। नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया गया है, वहाँ पर जा कर के आप इन कोर्सेज के अंदर एनरोल कर सकते हैं और प्लस सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं। तो फ्रेंड्स चलिए अब वीडियो की ओर चलते हैं।
तो फ्रेंड्स सबसे पहले तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि JEE Mains एग्ज़ाम डेट जो है अभी तक ऑफिशियल तो नहीं आई है, लेकिन एक स्टूडेंट्स ने यूट्यूब के ऊपर एक फ़ोटो वायरल की है जिसके अंदर लिखा हुआ है कि आपका JEE Mains 2021 का एग्ज़ाम 2 मार्च को होने वाला है। काफ़ी हद तक ये बात सही भी हो सकती है, लेकिन अभी तक इसका कोई ऑफिशियल प्रूफ नहीं आया है, क्योंकि आपका वन मंथ लेट चल रहा है ये सेशन, और हो सकता है कि मार्च के फर्स्ट वीक के अंदर भी आपका एग्ज़ाम हो सके, लेकिन अभी तक कोई ऑफिशियल न्यूज़ नहीं आई है। सबसे पहले हम एक ऑफिशियल नोटिस पढ़ लेते हैं जो आई है JEE Mains से news. According to sources, JEE Mains 2021 is expected to be conducted in February and May. जो जनवरी में होना है वो फरवरी में, और जो आपका जो अप्रैल में होता है वो मई में होने की बात कही जा रही है।
The official notification for JEE Mains January 2021 is expected to be announced in December. December इस मंथ के अंदर जो है सेकेंड वीक तक शायद आपकी आ जाएगी। And the registration process में continue till mid January, mid January तक रजिस्ट्रेशन होंगे। The HRD ministry has directed the NTA to consider revising the syllabus for JEE Mains 2021। और यहाँ पर देख सकते हैं एचआरडी मिनिस्ट्री या फिर एजुकेशन मिनिस्ट्री जो है उन्होंने ये बोला है कि एनटीए को कि रिवाइज किया जाए सिलेबस को JEE Mains 2021 के लिए। The January exam of JEE Mains has been delayed due to the delay in the 2020 process of the exam. तो ये जो है ऑफिशियल नोटिफिकेशन है जिसके अंदर ये साफ साफ बोल दिया गया है कि आपका जो सिलेबस है वो रिवाइज किया जा सकता है, क्योंकि एचआरडी मिनिस्ट्री या फिर रमेश पोखरियाल निशंक जी ने ऐसा बोला है एनटीए डायरेक्टर को। साथ में आपका यहाँ पर फरवरी में बोला गया है एग्जाम डेट, जो फ्रेंड्स आपका मार्च फर्स्ट वीक तक जा सकता है, लेकिन अभी तक श्योरिटी नहीं है, आपको फरवरी के लिए ही तैयारी करनी है। फरवरी में तो गया ये, जनवरी में तो होगा नहीं किसी भी कंडीशन में, ये बात तो साफ है। साथ में फ्रेंड्स आपका सिलेबस रिवाइज होना चाहिए, मतलब रिड्यूस होना चाहिए, नहीं होना चाहिए, नीचे कमेंट बॉक्स में आप जरूर बताइए। और कितना होना चाहिए, क्या थर्टी परसेंट इनफ है या फिर ज़्यादा है थर्टी परसेंट, ये आप जरूर बताइए कमेंट बॉक्स में। और क्या सिलेबस रिड्यूस होने से कट ऑफ हाई तो नहीं चला जाएगा, ये भी एक कारण है, तो इसको मद्देनजर रखते हुए आप नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर कमेंट करिएगा। साथ में फ्रेंड्स अब बात कर लेते हैं NEET 2021 एग्जाम के बारे में। तो NEET 2021 एग्जाम के बारे में अभी तक तो कोई ऑफिशियल नोटिफिकेशन नहीं आई है, लेकिन जल्द ही आने वाली है। और फ्रेंड्स अगर आपका मई में ही एग्जाम होना होता तो ज़रूर एनटीए डायरेक्टर ये बोल देते कि आपका नीट का एग्जाम जो है वो डिले नहीं है, लेकिन डिले होने वाला है at least for one month. June में, जून में आपका जो है ये एग्ज़ाम हो सकता है और वो भी मिड जून तक। तो फ्रेंड्स आपका ये नीट का एग्ज़ाम भी ज़रूर पोस्टपोन या फिर एक्सटेंड किया जा सकता है, क्योंकि 2020 का जो सेशन है वो काफ़ी लेट हो गया है और अभी तक तो पूरे काउंसलिंग के राउंड भी पूरे नहीं हुए हैं। तो फ्रेंड्स इसको देखते हुए आपका जो है ये लेट हो सकता है। तो फ्रेंड्स सिलेबस भी नीट अगर JEE Mains का रिड्यूस हो जाता है तो ज़रूर आपका नीट का भी सिलेबस रिड्यूस किया जाएगा। और इसके लिए फ्रेंड्स मैंने एक वीडियो भी बनाया है जिसके अंदर मैंने साफ साफ बोला है कि आप जो है सबसे पहले वो टॉपिक्स करें जो रिड्यूस नहीं किए जा सकते हैं, तो वो टॉपिक आप पढ़ लें फ्रेंड्स। मेरी वीडियो आप मेरे वीडियो सेक्शन में जाकर देख सकते हैं। और फ्रेंड्स चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें अगर आप पल पल के अपडेट लेना चाहते हैं। और ये वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.